Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Maharashtra state electricity transmission company limited का। अगर आपने यहाँ पे फॉर्म अप्लाई किया है विद्युत सहायक पोस्ट के लिए या आपने किसी भी पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किया है और आपको फॉर्म अप्लाई करने के बाद पता चल रहा है कि आपका जो फॉर्म होता है वो मिस्टेक हो गया है, मिस्टेक फॉर्म को आपको कैसे एडिटिंग करना है, करेक्शन कैसे करना है, संशोधन कैसे करना है, आज की वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके हैं, फाइनली अगर आपने पेमेंट कर चुके हैं तो आप फॉर्म को कैसे करेक्शन करेंगे। अगर आपने फॉर्म को फाइनली सबमिट नहीं किया है तो फॉर्म को कैसे करेक्शन करेंगे, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दिया जाएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल में न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आने वाले जो भी अपडेट होंगे वो आपको मिल जाएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपका जो भी सोल्यूशन होता है वो आपको मिल ही जाएगा, इसलिए आप इस वीडियो को ज़रा से भी स्किप नहीं करेंगे। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एडिटिंग का जो डेट होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा कि आपका दस बारह दो हज़ार तेईस तक ही आप यहाँ पे जो फॉर्म होता है वो आप एडिटिंग कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे कोई भी जानकारी को एडिटिंग नहीं कर पाएंगे, करेक्शन नहीं कर पाएंगे। आपको फॉर्म को करेक्शन या एडिटिंग करने के लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा जो आपको मिला होगा वो आप यहाँ पे फिल करेंगे। पासवर्ड यहाँ पे आपको जो भी मिला होगा वो फिल करेंगे। कैप्चा कोड दिया गया है इस वाले बॉक्स में फिल करके सबसे पहले आपको यहाँ पे सबमिट में क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको घर बैठे ही फॉर्म को क्या करना है, करेक्शन कर लेना है, बिना किसी सी आई सी सेंटर या बिना किसी चॉइस सेंटर जाए। सबसे पहले यहाँ पे मैं लॉगिन कर लेता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, इसका जो डैशबोर्ड होता है यहाँ पे आप जैसे लॉगिन हो जाते हैं तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। कहीं भी आपको एडिट या करेक्शन का जो विंडो होता है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। सिंपली क्या करना है, यहाँ पे आपको ऊपर के स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको नेक्स्ट का जो बटन होता है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा नीचे साइड। सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पे आप नेक्स्ट में क्लिक करेंगे इसके बाद आपका जो फॉर्म होता है वो आपका यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा फिर से कुछ इस प्रकार। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट ने यहाँ पे फाइनली अगर पेमेंट नहीं किया है तभी आपका इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा होगा। अगर आपने पेमेंट कर दिया है तो उसके लिए आपको क्या करना है वो भी बताया जाएगा आपको इस वीडियो में। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट ने यहाँ पे पेमेंट नहीं किया है उनको जो भी यहाँ पे जानकारी एडिट करना है, जैसे फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपडेट करना है, तो आप यहाँ पे फोटो को यहाँ पे चूज़ फाइल में क्लिक करके आप यहाँ पे फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक करके आप यहाँ पे और भी जो भी जा, जानकारी चेंज करना है वो आप चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे डिटेल सेक्शन में अगर आपको यहाँ पे पोस्ट चेंज करना है, जैसे कि अगर आप यहाँ पे जीरो एट स्लैश दो हज़ार तेईस के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे इसके लिए भी चेंज कर सकते हैं पोस्ट। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पोस्ट भी चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो जोन होता है, जो भी जोन होता है प्रेफरेंस, वो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे महाराष्ट्र के निवासी हैं, अगर आपने यहाँ पे नो कर दिया है तो आप इसको भी चेंज कर सकते हैं। मतलब आपका जो भी जानकारी होता है, पूरी जो जानकारी होता है जो आपने फॉर्म को फिल करते वक्त फिल किया है वो जानकारी सारी आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। चेंज करने के बाद आपको क्या करना है, सबसे नीचे आ जाना है। जो भी जानकारी यहाँ पे आपको चेंज करना है वो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो। चेंज करने के बाद आपको यहाँ पे सिंपल नीचे आना है। Then आपको यहाँ पे सबसे पहले डाटा को वैलिडेट करना है। वैलिडेट हो जाएगा आपका सक्सेसफुली। Then आपको क्या करना है, ओके में क्लिक करके इसके बाद आपको क्या करना है, डाटा को सेव करना है। Then आपको यहाँ पे नेक्स्ट में क्लिक करना है। सारे जानकारी जो होता है एडिट करके मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, जो भी जानकारी आपको एडिट करना है उस पर आपको क्लिक करके इस प्रकार क्या करना है, आपको जानकारी एडिट करना है। जैसे कि आपका पिताजी का नाम, माताजी का नाम अगर आपको चेंज करना है तो आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। मैरिटल स्टेटस आपको चेंज करना है तो चेंज कर सकते हैं। जेंडर आपको चेंज करना है तो यहाँ पे आप चेंज कर सकते हो जेंडर। ऐसे ही अगर आपको डीओबी चेंज करना है तो आप यहाँ पे डीओबी भी चेंज कर सकते हो, कुछ इस टाइप से देख सकते हैं गाइस, यहाँ पे डीओबी भी चेंज कर पाएंगे। इसके बाद आपका जो भी यहाँ पे एग्जाम जो सेंटर होता है वो चेंज करना चाहेंगे तो यहाँ से कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, एक एक करके जो भी जानकारी आपको चेंज करना है वो कर सकते हैं। Then आपको डाटा को सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करेंगे, इसके बाद आपका जो नेक्स्ट स्टेप आता है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आपको जो भी चेंज करना है, जैसे कि आपका बोर्ड हो गया, बोर्ड चेंज करना है तो कर सकते हैं। आपका जो स्ट्रीम होता है चेंज करना चाहेंगे तो कर सकते हैं। पासिंग ईयर आपको यहाँ पे चेंज करना चाहेंगे तो इस प्रकार आप यहाँ पे कर सकते हैं। जो भी आपका परसेंटेज होगा, ग्रेड या आपका श्रेणी जो भी होगा वो आप यहाँ पे चेंज कर पाएंगे। चेंज करने के बाद आपको सिंपली क्या करना है, ऊपर की स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको लग रहा है कि आपका यहाँ पे कोई भी ऑप्शन एप्लीकेबल है और आपने इसमें नो में क्लिक कर दिया है तो आप यहाँ पे येस क्लिक कर सकते हैं। एक्सपीरियंस है और आपने कोई एक्सपीरियंस नहीं दिया तो एक्सपीरियंस का जानकारी फिल कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ पे लैंग्वेज और ऐड करना चाहेंगे तो और लैंग्वेज ऐड कर सकते हैं। Then आपको डाटा को वैलिडेट करना है, वैलिडेट हो जाएगा सक्सेसफुली। इसके बाद आपको क्या करना है, डाटा को सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको क्या करना है, फिर से फाइनली सबमिट कर देना है। तो इस प्रकार क्या करना है, अगर आपने फाइनली इस फॉर्म को सबमिट नहीं किया है तो जानकारी को एडिट या करेक्शन कर लेना है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट ने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके हैं, फाइनली पेमेंट कर चुके हैं और आपका जो फाइनल प्रिंट आउट होता है वो भी निकाल चुके हैं, उन कैंडिडेट को क्या करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो भी कैंडिडेट ने फॉर्म को फाइनली सबमिट कर चुके हैं और आपने पेमेंट भी कर चुके हैं तो आपको करना क्या है, अगर आपका यहाँ पे बेसिक से जानकारी में अगर आपका मिस्टेक हो गया है, जैसे कि अगर आपका मेट्रिकुलेशन में जो भी जानकारी है, जैसे आपका नाम हो गया, पिताजी का नाम हो गया, माताजी का नाम हो गया, डीओबी हो गया, जैसे कि आपका जो भी मार्कशीट होता है, टेंथ का जो मार्कशीट होता है, वहाँ पे जो भी आपका जानकारी होता है वो जानकारी अगर आपका मिस्टेक हो गया है तो आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई कर देना है। और इसके अलावा अगर आपका कोई भी जानकारी मिस्टेक नहीं हुआ है तो आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई नहीं करना है, नहीं तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन यहाँ पे आप आएंगे, इंपोर्टेड, यहाँ पे इंपोर्टेड पॉइंट में अगर आएंगे तो आपको यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है कि आप एक पोस्ट के लिए एक ही फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, मल्टीपल फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हो। अगर आप मल्टीपल फॉर्म अप्लाई करते हो तो आपको क्या करना है, आपका जो नाम होता है वो आपका, जैसे कि नाम हो, हो गया, पिताजी का नाम हो गया, माताजी का नाम हो गया, डीओबी हो गया, मतलब मेट्रिकुलेशन में जो जानकारी होता है वो आपका अगर कुछ भी जानकारी अगर मिस्टेक हुआ है तो आप यहाँ पे न्यू फॉर्म अप्लाई करके आप उसी पोस्ट के लिए न्यू फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, न्यू रजिस्ट्रेशन करके।
अब न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपका जो नाम होता है वो आपको सही सही फिल करना है, मिडिल नाम, लास्ट नाम आपको पूरा सही सही फिल करना है। यहाँ पे आपको क्या करना है, चेंज कर देना है। आपका जो मोबाइल नंबर होता है वो आपको चेंज कर देना है और आपका जो मेल आईडी होता है वो आपको क्या करना है, यहाँ पे चेंज कर देना है। चेंज करने के बाद आपको क्या करना है, रजिस्ट्रेशन कर देना है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको फिर से क्या करना है, फॉर्म को अप्लाई कर देना है। तो इस प्रकार क्या करना है, आपको यहाँ पे न्यू फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए कोई भी दिक्कत या प्रॉब्लम नहीं होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे अगर आपका मेट्रिकुलेशन का जानकारी मिस्टेक नहीं है तो आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई नहीं करना है, नहीं तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। पहले से जो फॉर्म आपने अप्लाई किया है और आप फॉर्म अप्लाई करेंगे वो भी फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट का ये क्वेश्चन होगा कि एक ही कैंडिडेट दो फॉर्म अप्लाई कर सकता है या नहीं कर सकता है। तो गाइस, यहाँ पे एक कैंडिडेट दो फॉर्म अप्लाई कर सकता है, पर आपको यहाँ पे एक ही फॉर्म को दो बारी आपको अप्लाई नहीं करना है। उसी नाम से, उसी डेट ऑफ बर्थ से और उसी पिताजी और माताजी का नाम से आपको यहाँ पे दोबारा फॉर्म अप्लाई नहीं करना है। मतलब एक कैंडिडेट दो फॉर्म अप्लाई कर सकता है, तीन फॉर्म भी अप्लाई कर सकता है, पर अलग अलग पोस्ट के लिए। एक ही पोस्ट के लिए आप मल्टीपल फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हो। अगर मल्टीपल फॉर्म अप्लाई करोगे एक ही पोस्ट के लिए तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार जानकारी है। I hope आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एडिटिंग एप्लीकेशन फॉर्म डिटेल, यहाँ पे आपका जो ऑप्शन होता है ये आपका एडिटिंग करने के लिए जो पेमेंट करने के बाद आप कोई भी जानकारी को एडिट नहीं कर सकते हो। एडिटिंग करने के लिए आपको केवल ही केवल क्या करना होगा, न्यू रजिस्ट्रेशन करना होगा, न्यू से आपको फीस को पेमेंट करना होगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो पहले का जो फीस होता है वो आपका रिफंड नहीं होगा। जो आप एक बार फीस को पेमेंट कर चुके हैं वो आपका रिफंड नहीं होगा। न्यू फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपको क्या करना होगा, न्यू फिर से आपको यहाँ पे पेमेंट करना होगा। तो आपको यहाँ पे एडिटिंग का आपको यहाँ पे डेट क्लोज का जो टाइम होता है, ये डेट दिया गया है दस बारह दो हज़ार तेईस तक। तो आपका जो डेट होता है मतलब कि आप न्यू फॉर्म अप्लाई कर सकते हो, पर आपको यहाँ पे मैंने बता दिया है कि आपका जो मेट्रिकुलेशन का जो मार्कशीट होता है उसके अकॉर्डिंग जानकारी अगर मिस्टेक है तभी आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई करना है, नहीं तो आपको क्या करना है, न्यू फॉर्म अप्लाई नहीं करना है। भविष्य में अगर आपका यहाँ पे आने वाला अगर डेट में अगर करेक्शन का जो विंडो होता है वो आता है तो मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। आज के लिए बस इतना ही। जानकारी अगर आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे। किसी भी प्रकार का क्वेरी होगा तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे। तो इस वीडियो में मैंने आपको कंप्लीट जानकारी दे दिया है Maharashtra state electricity transmitter company limited का जो फॉर्म होता है वो आप कैसे एडिट करेंगे या करेक्शन कैसे करेंगे। जानकारी अगर आपको पसंद आया होगा तो वीडियो को जरूर लाइक करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करेंगे।